Hello everyone, welcome to StudyIQ. So इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे habitable planets around red dwarf stars might not get enough photons to support plant life. यहाँ पे जो थोड़ा सा डिफिकल्ट, अ, जो वर्ड्स हैं, अ, हैबिटेबल planets क्या होते हैं, अ, red dwarf स्टार्स क्या होते हैं, फोटॉन्स का क्या मतलब होता है, इन तीन टर्म्स को अगर हम समझेंगे तो इस लेक्चर को, अ, तभी समझ पाएंगे। हैबिटेबल planets की बात करें, ऐसे planets जहाँ पे जीवन संभव है उसे हम हैबिटेबल planets बोलते हैं। और ये planets प्रेजेंट हो, अ, प्रेजेंट होते हैं अराउंड हैबिटेबल जोन, और इसे हम बोलते हैं गोल-, गोल्डीलॉक जोन। गोल्डीलॉक जोन भी बोलते हैं, मतलब ऐसा जोन जहाँ पे planet में पानी लिक्विड फॉर्म में हो सकता है। जैसे पृथ्वी में पानी है लिक्विड फॉर्म में है जो कि life को सपोर्ट कर रहा है, इसी प्रकार ऐसे planet जो सन के इतने डिस्टेंस में है या किसी स्टार के इतने डिस्टेंस में है जो कि, अ, सपोर्ट कर सकते हैं life में, कैसे life को, कैसे अगर पानी लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट है, तो ऐसे को हम बोलते हैं habitable planets. Red dwarf stars क्या होते हैं उसे आगे हम समझेंगे। इन जनरल अगर बात करें तो ये काइंड ऑफ एक तारे हैं, स्टार्स हैं। जैसे सन भी, भी एक क्या है, स्टार है, उसकी भी एक life है। सिमिलरली दूसरे अलग तरीके के भी स्टार्स हैं जिनमें एक कैटेगरी है red dwarf स्टार्स, आगे हम डिस्कस करेंगे ये क्या है। और फोटॉन्स को समझ लेते हैं। फोटॉन्स का सिंपल सा ये मतलब हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी चीज़ छोटी-छोटी चीज़ों से मिलकर बनती है, इसी प्रकार जो लाइट है, लाइट बनी होती है बंडल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी। तो मतलब कहने का ये है कि जो छोटे-छोटे यूनिट, जो बेसिक यूनिट है, जैसे हमारा शरीर किससे बना हुआ है, सेल से बना हुआ है, इसी प्रकार लाइट किससे बनी होती है, फोटॉन से बनी होती है। तो basic unit of light, light क्या है, फोटॉन्स। तो ये टॉपिक क्या कह रहा है आपको, ये ये कह रहा है कि red dwarf जो स्टार्स हैं जिसके अराउंड हम हैबिटेबल planets को जो ढूंढ रहे हैं वहाँ पे शायद इतनी लाइट ना आए कि वो प्लांट की life को सपोर्ट कर सके। जैसे जो प्लांट्स होते हैं, जैसे पृथ्वी में जो प्लांट्स हैं, अगर सूरज की रोशनी ही ना हो तो क्या होगा, प्लांट फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे, वो सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, मत-, अ, मतलब अपने आप को, अ, क्यों नहीं कर पाएंगे, क्यों, क्योंकि उन्हें एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ लाइट चाहिए, सनलाइट चाहिए, तभी फोटोसिंथेसिस वो कर पाएंगे, अपना भोजन बना पाएंगे और वो सर्वाइव कर पाएंगे। तो ये टॉपिक ये कह रहा है कि इतना फोटॉन्स नहीं होता, आ, इन planets में, आ, इतना फोटॉन्स इन planets में ट्रांसफ़र नहीं होता कि अगर प्लांट्स वहाँ हो भी तो वो अपने आप को ग्रो कर सकें, क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस ही नहीं कर पाएंगे। तो ये टॉपिक है, थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, लेकिन अगेन काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी नया रिसर्च है और इस पर हम चर्चा करेंगे। This video is presented by me, my name is Saurabh Pandey. इस लेक्चर का पीपीटी आप मेरे फेसबुक पेज से डाउनलोड कर सकते हैं, माई आईडी सौरभ पांडे 009।
अगर आप किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एसएससी है, बैंक है या एसएससी जेई है, रेलवे exam है, आरबीआई ग्रेड बी है, नाबार्ड है, यूजीसी नेट है या डिफेंस एग्जाम्स हैं या लॉ एग्जाम्स हैं या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज का बेनिफिट उठा सक-, उठा सकते हैं। आप StudyIQ dot com website visit कर सकते हैं या फिर इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं और इन कोर्सेज के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। पहले समझ लेते हैं red dwarf स्टार्स के बारे में, जो कि अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक पॉइंट और भी जान लेते हैं। देखिए, अ, जो स्टार है, जैसे सन भी स्टार है, तो जो स्टार्स होते हैं, जो तारे होते हैं, इनकी life होती है। जैसे ह्यूमंस की life होती है, इसी प्रकार जो स्टार्स होते हैं इनकी भी life होती है। जैसे क्या है कि, अ, फॉर एग्जांपल अगर बात की जाए, अ, ह्यूमंस की, तो पहले बच्चे, फिर एडोलेसेंट, फिर थोड़ा अगेन यंग होंगे, बूढ़े होंगे और फिर life ख़त्म। इसी प्रकार क्या है कि जो स्टार्स होती है उनकी भी एक life होती है और उनमें से एक जो स्टेज है, जैसे स्टार की जो इवोल्यूशन की जो स्टेज है, उनमें से अलग-अलग जो स्टेजेस है उनमें से एक जो स्टेज होती है उसे हम कहते हैं red जायंट, red जायंट। और इनमें से कई सारे जो स्टार्स प्रेजेंट होते हैं जो कि अगेन इवोल्यूशनरी प्रोसेस का ही पार्ट है स्टार के, उसे हम कहते हैं red dwarf. तो red dwarf क्या है? red dwarf का मतलब ये एक ऐसे स्टार्स हैं जो कि अगेन, अ, प्रेजेंट हैं यूनिवर्स में, और इन्हें red dwarf क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये छोटे स्टार हैं। सन से अगर कंपैरिजन किया जाए तो सात परसेंट से लेके, अ, अ, अगर साइज़ से कंपेयर करें सात से पचास परसेंट है सन के साइज़ के, और जुपिटर से थोड़े बड़े हैं, इसलिए इन्हें red dwarf कहा जाता है। dwarf कहा जाता है, छोटा। red मतलब इनका जो कलर है वो red है। क्यों है? क्योंकि यहाँ जो एनर्जी जनरेट होती है वो न्यूक्लियर फ्यूज़न की वजह से होती है। न्यूक्लियर फ्यूज़न, अ, कैसे होता है? हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन करके हीलियम बनाते हैं, और ये जो हीलियम है अगेन प्रोसेस होता है और फिर एनर्जी जो प्रोड्यूस होती है। जैसे अगर, अ, गाड़ी चलानी है तो गाड़ी चलाने के लिए आपको एनर्जी की ज़रूरत होती है। इसी प्रकार स्टार के लिए, स्टार के लिए जो एनर्जी का, एनर्जी का जो सोर्स है वो ये न्यूक्लियर फ्यूज़न रिएक्शन होता है। आपको अगर एनर्जी चाहिए तो फूड चाहिए। इसी प्रकार क्या है, इनको अगर एनर्जी की बात की जाए तो इनको न्यूक्लियर फ्यूज़न के थ्रू हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन करके जो हीलियम बनाएंगे तो इससे जो है, अ, एनर्जी, अ, मिलेगी इन स्टार्स को। अब क्या है कि जैसे सन है, अब स-, हमारा जो सोलर सिस्टम है तो आपके पास सन है और फिर आपके पास आठ planets हैं। प्लूटो को, अ, है जो हम अभी इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगेन, अ, उसको भी शायद इंक्लूड करने की बात है, शायद इंक्लूड कर लिया जाए। अब क्या है कि आठ अगर हमारे जो ये planets हैं, आ, तो ये कुछ में life है, जैसे earth में life है, मार्स में life नहीं है और किसी में life नहीं है। क्यों earth में life है? क्योंकि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस में है जहाँ पे पानी एक पर्टिकुलर, आ, फॉर्म में रह सकता है, मतलब लिक्विड फॉर्म में रह सकता है। तो ये सन क्या, ये स्टार। इसी प्रकार आपके पास हमारे सोलर सिस्टम के अराउंड बीस से तीस red dwarf स्टार्स हैं। Red dwarf stars overall अगर आप बात करें तो मिल्की वे में ही पचासी परसेंट जो स्टार्स हैं वो red dwarf हैं। ओवरऑल यूनिवर्स की बात करें तो सत्तर परसेंट जो स्टार है वो, वो red dwarf स्टार है। तो बीस से तीस ऐसे red dwarf स्टार्स, अ, आइडेंटिफाई किए गए हैं जिसके अराउंड planets प्रेजेंट हैं, और planets प्रेजेंट हैं जिनको कहा जा रहा है कि ये गोल्डीलॉक जोन में है, मतलब यहाँ पे जो वाटर है वो लिक्विड फॉर्म में हो सकता है और जो life है ये सपोर्ट कर सकते हैं।
इस चीज़ के लिए काफ़ी टाइम से रिसर्च भी हो हो रही है, इस बारे में आपको भी शायद जानकारी होगी। अब कहने का ये, कहने की ये बात है कि जो जो एक अगेन पॉइंट रखा गया है इस रिसर्च में वो ये है कि देखिए, भले हम ये माने कि वहाँ पे जो हैबिटेबल जोन है वो लाइफ को सपोर्ट कर सकती है, लेकिन बहुत सारी ऐसी रिसर्च भी कहती है कि भले आपको ये लगे कि ये planet हैबिटेबल जोन में है, अलग अलग red dwarf स्टार्स हैं, उसके अराउंड planets प्रेजेंट है, जैसे हमारा जो सोलर सिस्टम है उसमें बहुत सारे planet प्रेजेंट है, इस प्रकार के बहुत सारे सिस्टम्स प्रेजेंट हो सकते हैं, अलग अलग स्टार्स के अराउंड अलग अलग planets प्रेजेंट है। तो जो हम हैबिटेबल जोन समझ रहे हैं कि हैबिटेबल planets हैं, वहाँ पे जो जो ये red dwarf से लाइट पहुँच रही है वो इतनी अधिक नहीं है, फोटॉन्स इतने अधिक नहीं है, क्योंकि ये red dwarf जो है ये बेसिकली डिम भी है। डिम का ये मतलब है कि अगर हम कंपेयर करें जो सन जितनी अमाउंट ऑफ लाइट प्रोड्यूस करता है या लाइट देता है, उससे ये red dwarf स्टार बहुत कम देते हैं। तो कहने का ये मतलब है कि इतना फोटॉन्स ट्रांसफ़र नहीं करेंगे इन हैबिटेबल planets में, जिससे कि अगर वहाँ प्लांट्स प्रेजेंट हैं वो अपना फोटोसिंथेसिस कर सके। अगर फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकेंगे तो अगेन लाइफ को सपोर्ट नहीं कर पाया जाएगा, क्योंकि वो अपना भोजन ही नहीं करेंगे, बना पाएंगे तो सर्वाइव कैसे करेंगे। जैसे अगर आप ही बात करें, अगर दस दिन खाने को नहीं मिलेगा तो सपोर्ट नहीं, अपने आप को कैसे जीवित रह पाए रख पाएंगे। कुछ एक्सेप्शंस ज़रूर हैं, लेकिन फिर भी मतलब अगर एक महीना मान लीजिए, एक दो महीना ही कुछ खाने को नहीं मिले, पीने को नहीं मिले, तो अगेन डेथ हो जाएगी। इसी प्रकार जो है अगर प्लांट्स को लाइट नहीं मिलेगी तो वो अपना फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे और फिर अगेन जो लाइफ है वो अगेन सपोर्ट नहीं हो पाएगी, क्योंकि प्लांट भी जीवित नहीं रह पाएंगे। ऐसा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की जो रिसर्च है वो ये कह रही है। अगर earth की बात करें तो earth में जो लाइफ इमर्ज हुई है लगभग 3.7 से 4.1 बिलियन ईयर एगो हुई थी, और इस planet में जब ये planet में जब लाइफ इमर्ज हुई थी तो बहुत जहरीले तत्व थे एटमॉस्फेयर में और वहाँ सर्वाइवल भी काफ़ी मुश्किल था। 2.9 से 3 बिलियन ईयर्स एगो में फोटोसिंथेसाइजिंग बैक्टीरिया का जन्म हुआ और इन्होंने क्या किया कि एटमॉस्फेयर में अलग अलग जो दूसरी गैसेस हैं उनका उपयोग करके, मीथेन या कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसेस का उपयोग करके ऑक्सीजन स्प्रेड किया, और इसी वजह से कहा भी जाता ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट्स, मतलब अलग अलग जो जहरीले तत्व हैं, अलग अलग जो गैसेस हैं उनका उपयोग करके ये जो बैक्टीरिया है इन्होंने ऑक्सीजन का निर्माण किया और इसी वजह से नाइट्रोजन और ऑक्सीजन हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट हुआ। अब जब इनका प्रेजेंट हुआ तो धीरे धीरे लाइफ का इवोल्यूशन हुआ। तो तो कहने का ये मतलब है कि ये भी एक प्रोसेस है। देखिए, एक आर्गुमेंट जो दिया जा रहा है वो ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल हम जिस चीज़ को देखते हैं वो डिपेंड करता है कि कि किस प्रकार की जो लाइट है वो हमारी आंखों में पड़ रही है, फिर वो रिफ्लेक्ट होती है, फिर उस चीज़ को हम देख पाते हैं। हो सकता है कि जितना लेवल की जो लाइट है उसको हम नोटिस कर पा रहे हैं, जितने लेवल की आवाज़ है जिसको हम नोटिस कर पा रहे हैं, जो चीज़ हम देख पा रहे हैं जितनी फ्रीक्वेंसी में, तो हो सकता है कि जो दूसरी लाइफ हो वो उनके लिए थोड़ा अलग हो। अगर आप एक्स, एक्स को देख पा रहे हैं, इतनी विजिबल लाइट की जो स्पेक्ट्रम है उसको अगर आप देख पा रहे हैं, तो दूसरी जो लाइफ हो वाई, वाई को देख सकती है। आप जो है वाई को ना देख पाए, लेकिन हो सकता है कि वाई एक्स को देख पाए, जिसे हम एलियंस कहते हैं। अगेन ये एग्जिस्ट करते हैं नहीं करते वो अलग बात है, लेकिन रिसर्च तो काफ़ी टाइम से चल रही है। तो ये कहने का मतलब है कि आप जो खाते हैं, आप जो देखते हैं, आप जो पहनते हैं, उसका पूरा अपोजिट हो दूसरी लाइफ जो अगर किसी जगह प्रेजेंट है उनके लिए, जिसे हम देख पा रहे हैं शायद वो उसे ना देख पाएँ या देख पाएँ, या हम उन्हें ना देख पाएँ, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है। हमें पानी इंपॉर्टेंट है, शायद उनके लिए पानी इंपॉर्टेंट ना हो, कुछ और तत्व तो इंपॉर्टेंट हो। तो इस प्रकार के जो है कई सारे हाइपोथेसिस दी जाती है। लेकिन अगेन ये काफ़ी डिस्कशन की बात है। ये तो सब बातें तब डिस्कस कर ली जाए तो करनी चाहिए जब अगेन एग्ज़ाम क्लियर हो गया है, खाली बैठे हुए हैं तो अगेन दोस्तों के साथ बैठ के ऐसी बातें कर ली, गप्पे मार लिए। लेकिन अगेन अगर हम बात करें रिसर्च की, जियोलॉजिकल टाइम स्केल की या लाइफ की इवोल्यूशन की, तो वहाँ पे ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि earth में जो लाइफ का इवोल्यूशन किस प्रकार से हुआ, और इसको समझने के लिए इस प्रकार की जो स्टडी है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अगर हम फोटोसिंथेसिस की ही बात करें तो फोटोसिंथेसिस में होता क्या है, सी ओ टू हो गया, सनलाइट आ गई, वाटर मिल गया, आ, ये मिलकर आपको ग्लूकोज बनाएंगे और ऑक्सीजन बनाएंगे, ये होता है। और इसमें क्लोरोफिल जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब एक दूसरा तत्व भी प्लांट में प्रेजेंट होता है जिसे हम रेटिनल कहते हैं, रेटिनल। अब इस प्रकार के भी कुछ जो प्लांट्स हैं वो प्रेजेंट है, रेटिनल फोटोसिंथेसिस वो करते थे, और अभी भी कई सारे ऐसे एनवायरनमेंट्स हैं, ऐसी जगहें हैं जहाँ पे ये रेटिनल फोटोसिंथेसिस होता है। जैसे फॉर एग्जांपल इन जनरल जो फोटोसिंथेसिस किया जाता है वो क्लोरोफिल जो कि अगेन पत्तियों में प्रेजेंट होता है, और क्लोरोफिल का क्लोरोफिल काफ़ी, जैसे उसमें थाइलाक्वाइड है, अलग अलग तरीके के मैकेनिज्म्स होते हैं, क्लोरोफिल का एक स्ट्रक्चर होता है जो कि अगेन एक डिफरेंट टॉपिक है, तो वो हेल्प करता है फोटोसिंथेसिस के लिए। क्लोरोफिल ए बी अलग अलग कैटेगरी के क्लोरोफिल प्रेजेंट होते हैं जो हेल्प करता है प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस के लिए। इसी प्रकार का एक पिगमेंट है रेटिनल, तो रेटिनल जो फोटोसिंथेसिस करेगा उसे रेटिनल फोटोसिंथेसिस करेंगे कहेंगे, और ये इमर्ज 2.5 से 3 बिलियन ईयर्स एगो हुआ। अब इस प्रकार के भी कुछ पिगमेंट्स पाए गए हैं रिसर्च के दौरान, जो कि अगेन येलो और green part of visible spectrum 400 से 500 नैनोमीटर इसमें फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। तो अलग अलग वैरायटी ऑफ प्लांट्स भी प्रेजेंट है, इस बार इसके बारे में भी ये कहा जा रहा है। तो हो सकता है जो हम ये कह रहे हैं कि इतने अमाउंट ऑफ फोटॉन्स की ज़रूरत है जो कि प्लांट को हेल्प कर सकती है फोटोसिंथेसिस के लिए, लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है कि डिफरेंट टाइप ऑफ प्लांट्स भी हों जो कि उतने ही फोटॉन्स में अपना फोटोसिंथेसिस कर ले और वहाँ पे सर्वाइव कर ले। तो ये भी कहने की एक अगेन इंपॉर्टेंट बात है। दूसरे पॉइंट अगर देखें तो ये है कि ये जो जो अगेन जो ये रिसर्च होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि ये earth में किस प्रकार से life इमर्ज हुई उसको अंडरस्टैंड करने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जो हम सर्च कर रहे हैं कि जो एक्स्ट्रा सोलर planet है, हमारे सोलर सिस्टम के बाहर जो planet है और वहाँ पे जो life हम सर्च कर रहे हैं, तो उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है ऐसी रिसर्च, क्योंकि अलग-अलग कंक्लूजन करना, अपने बारे में जानना, उनके बारे में जानना, life कैसे सपोर्ट हो सकती है, क्या-क्या कंस्ट्रेंट हो सकते हैं, वो सारी चीज़ों के लिए ऐसी रिसर्च काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस रिसर्च का नाम है photosynthesis on habitable planet around low mass star, और ये पब्लिश भी हुई है monthly notice of Royal Astronomical Society में। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये टॉपिक अगेन जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है, साइंस में ही पूछ सकते हैं। सो आई होप ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल होगा। Thank you for watching the video.